तो दोस्त अगर आप लोग भी इंटरनेट बैंकिंग में या फिर UNO SBI अप्लिकेशन में अपना user ID और password डाल करके login करने की कोशिश करते हैं तो आपको बार बार इस तरह का message show हो रहा है दिख रहा है यहाँ पर यह लिखा हुआ है यानि कि अगर आपको भी इस तरह का message आ रहा है इसका मतलब यह है कि आपके user ID को block कर दिया गया अब सवाल यह उठता है कि मेरा user ID block हो गया है हम इसे unblock कैसे करें तो दोस्त इस वीडियो को end तक देखना इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले region बताऊंगा कि आखिर में किस वज़ा से आपके user ID को block कर दिया जाता है उसके बाद साथ ही साथ मैं इसका solution भी बताऊंगा तो वीडियो में add तक बने रहना अगर आपको information सही लगे तो वीडियो को like और share करना मत बोलना तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले region समझ लेते हैं कि आखिर में user ID block क्यों कर दिया जाता है तो यहाँ पर मैं आपको जानकारी देदू अगर आप लोग अपने UNO SBI account में या फिर internet banking में user ID या फिर password या फिर user ID और password दोनों ही बार बार three times गलत input करके login करने की कोशिस करते हैं यानि कि आप लोग गलत बार बार यूजर नेम या फिर password या फिर password यूजर नेम दोनों ही गलत डालते हैं और तीन बार continue ऐसा करके login करने की कोशिस करते हैं तो आपका user ID ब्लॉक कर दिया जाता है ठीक है न तो एही main region है जिस बज़र से आपके user ID को ब्लॉक कर दिया जाता ह अब बात आती है कि माल लीजिए मेरा user ID ब्लॉक हो गया तो वो situation में अंड ब्लॉक कैसे करें ताकि हम अपना internet बैंकिंग या फिर यूजर अप्लिकेशन एक्सेस कर पाऊं तो दोस्त चलिए चलते हैं mobile के screen पर और वहीं पर मैं आपको सब कुछ live करके दिखाने वाला हूँ सुप फ्रेंट्स user ID को अंड ब्लॉक करने के दो प्रोसेस हैं दो मेठड हैं एक तो आप यूजर अप्लिकेशन के थुरू भी अपना user ID अंड ब्लॉक कर पाएंगे और सकेंड मेठड है chrome browser आप chrome browser का इस्तमाल करके भी अंड ब्लॉक कर पाएंगे तो अभी मैं आपको chrome browser के थुरू ही करके दिखाऊंगा ओकी समसे पहले आपको क्या करना है अपनी mobile phone में Chrome को आपेन कर लेना है उसकी बाद यहां पर आपको सर्च बार में टाइप करना है www.online.sbi.com ठीक है उसके बाद आपको सर्च कर लेना है सर्च करने की बाद इस तरह का page दिखेगा आपको refresh कर करना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक option दिखेगा login इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर continue to login का option दिखेगा इस पर भी क्लिक करना है अब यह पर कुछ पर पेज आएगा यहाँ पर देखे आपको एक option दिखेगा lock and unlock user red color में आपको दिखेगा lock and unlock user ठीक है तो आपको क्या करना है इसी option पर click कर देना है click करने की बाद next page open हो जाएगा कुछ इस तरीके से अब यहाँ पर देखे लिखा हुआ है select lock or unlock user access select option है इस पर click कीजिए तो यहाँ पर आपको दो option दिखेगा अगर आप अपना user ID lock करना चाते हैं तो first वाला option choose कर लेजिए और अगर आपका already lock हो चुका है और उसे आप unlock करना चाते हैं तो आप unlock user access पर click कर देजिए यहाँ पर click करने की बाद यहाँ पर select हो जाएगा unlock user access और जो user ID आपका block हुआ है वो user ID यानि की username इस box में डाल देजिए यहाँ पर account number आप अपना डाल देजिए और इस capture को इस box में fill कर देजिए उसके बाद यहाँ पर आपको confirm पर click कर दिना है तो देखे यहाँ पर मैंने पूरी तरह से font को fill कर दिया है और यहाँ पर confirm पर click करना है click करने की बाद कुछ इस तरीके का page मेरे सामने आया है आपके सामने कुछ अलग पेज आएगा यानि की profile password डालने का option आएगा तो आप वहाँ पर क्या करना profile password डाल देना profile password डालने की बाद जैसे ही आप confirm या submit का option दिखेगा उस पर click करोगे तो आपके registered mobile number पर एक OTP आएगा उस one time password को आप वहाँ पर डाल देना input कर देना उसके बाद submit करना तो आपका user ID जो है unblock कर दिया जाएगा ठीक है हो सकता है आपसे ATM card का details भी मागा जाए तो आप feel कर दिजेगा अब आप कह रहे होंगे सोच रहे होंगे कि भाई मुझे क्यों next page नहीं आया तो दोस्त मेरा user ID block नहीं है ठीक है यहाँ पर देके लिखा हुआ है your internet banking user account cannot be unlocked due to one of the regions ठीक है यहाँ पर user account is already unlocked यानि कि user account का जो user का जो account है वो already unlocked पहले से ही है यह भी एक region है जिस बज़ा से मुझे next page नहीं देखने को मिला उसके बाद this facility is available only for retail customers यानि कि यह जो facility है available as retail customers के लिए और input value is incorrect यानि कि इन में इन तीनों में से कोई भी एक ऐसा method है जिस बज़ा से आपको next page देखने को नहीं मिलेगा अगर ऐसा है तो आपको नहीं मिलेगा लेकिन अगर आपका user ID blocked है तो आपको profile password डालने का option आएगा ATM card details डालने तक का भी option आ सकता है तो आप अपना ATM card का last six digit number expiry date, expiry month, expiry year, CVV जो भी आपको बोला जाएगा डालने के लिए CVV नहीं बोला जाएगा सिर्फ आपको month, year डालने के लिए बोला जाएगा और डालकर के next पर click कीजेगा तो OTP आएगा और OTP डालने के बाद confirm कीजेगा तो आपका user ID unlock हो जाएगा तो इसी तरीके से आप कुछ ही सकेंड़ों में अपना user ID unlock कर पाएगे उसके बाद उस user ID को आप दोबारा से योनो SBI application में या आप internet banking में जागर के login करने की कोशिश करेंगे तो आप आसाने से login कर पाएगे मुझे उमीद है अब आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे इसके बावजुद भी अगर आपको किसी प्रकार के समस्या आ रही है योनो SBI योनो light इंटरनेट banking से related तो आप मुझे नीचे पूरी डीटेल के साथ comment कर सकते हैं तो आज बस इतना है आज की यह वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा informative प्लस helpful हुई होगी वीडियो कर प्रसंद आई तो वीडियो के नीचे like का button है उसे जरूर दबा देना और इस वीडियो को अपने friend circle में जरूर से जरूर शेयर करना तो फिर मिलता हूँ आपसे फिर से किसी next plus helpful content के साथ तब तक के लिए बाई बाई